तो दोस्तों, रिट देवी का मेला पिछले दो साल से लग रहा है और इस मेले की शुरुआत महामहिम श्री अशोक गहलोत जी, माननीय मुख्यमंत्री साहेब और माननीय श्री गोविंद सिंह डोटासरा शिक्षा मंत्री साहेब के द्वारा की गई। और इस मेले में एक क्रिकेट खेल का भी आयोजन किया गया और इस क्रिकेट खेल में रामकृपाल मीणा, उदाराम, भजनलाल बिश्नोई, डिप्पी जारोली, प्रदीप पाराशर जैसे महान बेस्ट प्लेयर बैटिंग कर रहे थे। और इस क्रिकेट मैच में बॉलिंग करने वाले कौन थे? हमारे बेरोजगार युवा साथी। हुआ क्या, ले तेरी ले तेरी खूब लताड़ा गया हमारे बॉलरों को। खैर खेल तो खेला गया, आखिरकार यह खेल जीतेगा कौन? क्या यह मैच पहले से ही फिक्स था या फिर यह खेल वो बेनतीजा रहेगा? ये एक सबसे बड़ा प्रश्नवाचक चिन्ह बनके वो खड़ा हो गया। कहने का मतलब यही है कि रिट की भर्ती कैंसिल होगी या नहीं होगी, ये एक सबसे बड़ा सवाल है हमारे दोस्तों के सामने। कुछ लोगों का यह कहना है कि रिट की जो भर्ती है वो रद्द होगी, कुछ का यह कहना है कि रद्द नहीं होगी और कुछ तो इसकी सीबीआई जांच करवाने के पीछे वो फड़े हुए। खैर कोई बात नहीं, हमारी एसओजी की टीम है लगातार रिट भर्ती को लेकर जांच कर रही है और नित नए नए खुलासे वो कर रही है। और जो हमने सोचा था आज वही हो चुका है। रिट की जो भर्ती है वो कोर्ट तक पहुंच गई है। रिट की भर्ती के खिलाफ तीन याचिकाएं हैं लग चुकी हैं, जिनमें राम प्रसाद, अमरचंद मीणा और भांगचंद शर्मा के द्वारा कोर्ट में रिट के खिलाफ याचिका लगाई गई है। इन याचिकाओं में दो याचिकाएं ऐसी हैं जिस पर रिट की भर्ती पर रोक लगाने की बात है वो कही गई है, मांग की गई है। और एक याची में यह मांग की गई है कि रिट की पूरी ही भर्ती है वो रद्द की जाए। खैर कोई बात नहीं, फैसला तो इसका कोर्ट सुनाने वाला है, क्योंकि जस्टिस महेंद्र गोयल की खंडपीठ के द्वारा आठ फरवरी को इस याचिकाओं पर सुनाई होनी है। फैसला बाद में आने वाला है, रिजल्ट बाद में आने वाला है, उसका हमें सबको इंतजार रहेगा। लेकिन फैसले से पहले एक और सबसे बड़ा सवाल हमारे दोस्तों के दिमाग में बार बार आ रहा है, और सवाल यह है कि आखिरकार REET paper leak मामले का सबसे बड़ा आरोपी कौन है, सबसे बड़ा दावेदार कौन है। तो दोस्तों फिलहाल जो एसओजी की टीम लगातार जांच कर रही है, तो जांच में जो नए नए खुलासे आ रहे हैं उनमें तो ऐसा ही लग रहा है कि सबसे बड़ा जो दोषी निकलने वाला वो बोर्ड निकलने वाला है, क्योंकि रिट की जो भर्ती है वो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर के द्वारा है वो करवाई गई थी। और जिस तरह से नतीजे या खुलासे निकल के आ रहे हैं उनमें तो ऐसा ही लग रहा है कि बोर्ड ही इसका मुख्य आरोपी है, क्योंकि इसके पीछे भी कई कारण हैं जिसको मैं आपको यहां पे बताऊंगा, पॉइंट टू पॉइंट है वो बताऊंगा। देखिए दोस्तों, यहां पे पहला कारण क्या है। देखिए, सरकार के द्वारा प्रदीप पाराशर और राम कृपाल की नियुक्ति पर है बोर्ड से सवाल उठाए गए थे। कुछ लोग सरकार को भी दोषी है वो मान रहे हैं, हालांकि ये बात अलग है, वो तो जब लास्ट में फाइनल खुलासा निकलेगा उसके बाद हम तय कर पाएंगे कि सरकार दोषी है या फिर और कोई दोषी है। यहां पर प्रदीप पाराशर और राम कृपाल की नियुक्ति पर सरकार ने सवाल उठाया, लेकिन इनके पक्ष लेते हुए बोर्ड ने तर्क वितर्क करके इनका पक्ष वो लिया गया। किस तरह से? दरअसल दोस्तों हुआ यूं कि रिट की भर्ती की परीक्षा की समीक्षा के लिए 3 सितंबर को अपने जयपुर में राज्य स्तरीय उच्च अधिकारियों के बीच में एक बैठक है वो आयोजित की गई और उस बैठक के अंदर जिला कलेक्टर, संबंधित जिले के जिला कलेक्टर, जिला पुलिस अधीक्षक, शिक्षा के अधिकारी व अन्य अधिकारियों सहित 10 सदस्यों की एक कमेटी है या एक टीम की गठन करने का प्रस्ताव है वो पास किया गया, प्रस्ताव पर मोहर है वो लगाई गई। लेकिन बोर्ड ने सरकार के सख्त रवैये को देखते हुए उस दिन तो इस प्रस्ताव पे मोहर लगा दी, यानी प्रत्येक जिले में 10 सदस्यों की टीम का गठन किया जाएगा, इस बात को मान लिया। लेकिन अगले ही दिन बोर्ड है वो अपनी बात से मुकर गया, यानी 4 सितंबर को बोर्ड के सचिव महोदय अरविंद सेंगवा के द्वारा मुख्य सचिव शिक्षा पवन गोयल को एक गोपनीय पत्र वो लिखा गया और उस पत्र के जरिए सूचना दी गई कि जयपुर जिले में प्रदीप पाराशर और राम कृपाल मीणा की नियुक्ति बोर्ड के प्रतिनिधि के रूप में की गई। लेकिन इसको लेके सरकार ने अंगुली उठाई, सरकार ने इसका विरोध किया, लेकिन बोर्ड ने अपनी स्वायत्तता की धौंस दिखाते उनके आदेशों की अवहेलना कर दी। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि आरबीसी बोर्ड अजमेर है वो एक स्वतंत्र स्वायत्त है, सरकार इस पर दबाव नहीं बना सकती और इसी स्वतंत्रता का फायदा उठाते उन्होंने जयपुर जिले के अंदर 3 व्यक्तियों को जो कि प्राइवेट थे उनको यहां पे रिट भर्ती के लिए नियुक्ति है वो की गई, बोर्ड प्रतिनिधि के रूप में उनकी नियुक्ति है वो की गई। इसके अलावा भी बहुत सारे कारण हैं, मैं आपको यहां पे बताता हूं, मेरे मोबाइल में उन कारणों को साथ साथ में आपको देखता हूं। देखिए इसके अलावा देखिए मैंने आपको यह कहा था कि यहां पर सरकार के द्वारा यह सवाल वो उठाया गया था कि जो प्रदीप पाराशर है, राम कृपाल मीणा है, जो कि एक प्राइवेट व्यक्ति हैं, प्राइवेट संस्थाओं के संचालक हैं, उनकी नियुक्ति है क्यों की गई है। तो ऐसे में बोर्ड ने भी इसका मना कर दिया कि 3 व्यक्तियों को शामिल कर लोगे तो इससे क्या फर्क है वो पड़ेगा। हालांकि पेपर वितरण में संग्रहण केंद्र पर जिस भी प्रतिनिधि की नियुक्ति की जाएगी वो बोर्ड के ही प्रतिनिधि होंगे, ये प्राइवेट वाले नहीं होंगे। तो ये कहकर भी उन्होंने सरकार की बात वो टाल दी। इसके अलावा दोस्तों यहां पे देखिए बोर्ड का यह भी कहना था कि ये 2 व्यक्ति हैं, यानी प्रदीप पाराशर है और राम कृपाल मीणा है, पिछले 5 महीनों से बोर्ड के प्रतिनिधि के रूप में काम कर रहे हैं, यानी बोर्ड का सहयोग कर रहे हैं रिट भर्ती को लेकर के। तो ऐसे में इनको नहीं हटाया जा सकता, ये बोर्ड के प्रतिनिधि हैं, ये कह के सरकार की बात इन्होंने टाल दी।
इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे एक और उच्च स्तरीय कमेटी है हुई थी जिसमें तीन प्रतिनिधि मंडल थे, जिसके अंदर अपने जो निदेशक के जो डायरेक्टर महोदय हैं सौरभ स्वामी वो भी थे और बोर्ड के अध्यक्ष सचिव वो भी उसके अंदर शामिल थे। उस बैठक में यह निर्णय लिया गया कि जो भी विद्यार्थी हैं उनके जो रोल नंबर हैं रेंडमाइजेशन है वो किया जाए, इस हिसाब से उनके नंबर है वो दिया जाए। हालांकि जिस दिन वो बैठक हुई उस दिन तो बोर्ड के सचिव ने मान लिया कि हाँ ठीक है, रेंडम तरीके से हैं स्टूडेंट्स या अभ्यर्थियों को रोल नंबर आवंटित कर दिए जाएंगे, लेकिन बैठक के अगले दिन ही भैया सचिव महोदय अपनी बात से मुकर गए और ये कह के साफ साफ मना कर दिया कि स्टूडेंट या अभ्यर्थियों के जो रोल नंबर है उनको रेंडम नहीं किया जा सकता है, क्योंकि अभी परीक्षा का टाइम कम है, समय कम बचा है, तो ऐसे में अव्यवस्था हो जाएगी। तो इस बात को भी नकार दिया। इसके अलावा दोस्तों यहां पे एक और उस बैठक में यह निर्णय लिया गया कि जिस भी अभ्यर्थी के एक से अधिक या दो या दो से अधिक फॉर्म है उनको कैंसिल कर दिया जाए या डिलीट कर दिया जाए या रद्द कर दिया जाए, यह भी निर्णय है उस बैठक में लिया गया। लेकिन भैया बोर्ड के सचिव ने यह कहकर साफ साफ मना कर दिया कि हम किसी भी स्टूडेंट के जो फॉर्म है, जो डबल फॉर्म भरे गए हैं, उनको डिलीट नहीं कर सकते या रिजेक्ट है वो नहीं कर सकते, क्योंकि हो सकता है कि किसी अभ्यर्थी ने किसी विशेष विषय के लिए आवेदन किया हो, किसी विशेष लैंग्वेज के लिए आवेदन किया हो, तो ऐसे में उनको रिजेक्ट है वो नहीं किया जा सकता। हाँ, जिस दिन इसे फाइनलाइज कर लिया जाएगा, जिस दिन वो जिस रोल नंबर से एग्जाम में बैठेगा या जिस एप्लीकेशन से वो एग्जाम में बैठेगा उसको सही मान लिया जाएगा। ये कहकर भी भैया इन्होंने बोर्ड ने अपनी बात है वो नकार दी और यहां तक कुछ भी उन्होंने किया। इसके अलावा एक सबसे बड़ा जो आरोप है जो बोर्ड पे लगाया जा रहा है, देखिए आपको पता है कि रिट की जो परीक्षा थी वो अलग-अलग सेंटरों पे की गई थी, जिसके अंदर प्राइवेट सेंटर भी थे और सरकारी सेंटर भी थे, और इस बार यहां तो इस भर्ती के लिए कॉलेजों को भी सेंटर है वो बनाया गया था। लेकिन यहां पर क्या हुआ कि देखिए बैठक में यह निर्णय लिया गया था कि कॉलेज के अंदर जो परीक्षा सेंटर आएगा वहां पर जो सरकारी टीचर हैं, जो वरिष्ठ टीचर हैं, उनकी नियुक्ति की जाएगी। लेकिन भैया यहां पर भी बोर्ड ने साफ-साफ मना कर दिया कि भैया वहां पे यानी कॉलेज के अंदर शिक्षकों की नियुक्ति नहीं की जा सकती। पहली बात तो यह है कि जो भी प्राइवेट कॉलेज संचालक हैं वो अगर इनकी शिक्षकों की नियुक्ति की जाएगी तो उनकी बात ही वो नहीं मानेंगे। तो ऐसे में कॉलेजों के अंदर बोर्ड के प्रतिनिधियों की नियुक्ति की। ऐसे ही दोस्तों कई कारण और भी बहुत सारे कारण हैं, तो कोई भी जो कारण है जो बोर्ड है सरकार की बात वो नहीं मानी, तो ऐसे में खुलासे में ये नजर आ रहा है जिस तरह के ये कारण निकल के आ रहे हैं ना, तो ऐसे में तो ये नजर आ रहा है कि भैया यहाँ पे सबसे बड़ा जो आरोपी है, दावेदार है, वो बोर्ड ही होगा। अब जैसे जैसे सरकार खुलासा करेगी, एसओजी की टीम है वो खुलासा करेगी और दूसरी तरफ उधर कोर्ट अपना फैसला सुनाएगा, तो वो तो बाद की बात है। खैर फाइनली अपनी यही बात करते हैं, आखिरकार रिट की भर्ती रद्द होगी या नहीं होगी। तो दोस्तों देखिए खेल तो बहुत बड़ा है वो खेला गया, क्रिकेट का खेल आपको पता कितना इंटरेस्ट होता है और जैसे जैसे दिन आगे बढ़ते जा रहे हैं वैसे वैसे भैया रिट का जो खेल है वो और भी इंटरेस्ट होते जा रहा है। तो ऐसे में हम ये तय नहीं कर सकते कि वास्तव में ये रद्द होगी या नहीं होगी, क्योंकि जब तक कोर्ट अपना फाइनल फैसला नहीं सुनाएगा और एसओजी की टीम फाइनल खुलासा नहीं कर पाएगी तब तक ये नहीं कहा जा सकता कि रिट की भर्ती वो कैंसिल होगी या नहीं होगी। लेकिन यहां पर अपने राज्य की या फिर अभ्यर्थियों की बात करें तो उनका तो यही कहना है कि रिट की भर्ती को है वो रद्द किया जाए। लेकिन जिन साथियों ने, जिन दोस्तों ने रिट में अच्छे नंबर प्राप्त किए वो तो भैया चुपचाप बैठे गादड़े की तरह, नहीं भैया मेरे तो नंबर बढ़िया आए हैं, मैं तो ये एग्जाम के अंदर है वो दूंगा, ये भर्ती कैंसिल नहीं होनी चाहिए। तो ऐसे में सब तो देखिए अपने अपने स्वार्थ की पूर्ति करते हैं, वो एक अलग बात है। लेकिन फाइनली ये कहेंगे कि एक बार कोर्ट का फैसला आ जाने दो। और मुझे जहां तक लग रहा है, अगर आप ये पूछोगे कि RAJ GURU JI आपका क्या अनुभव है, आप क्या कहना चाहोगे, तो मैं जहां तक मेरा जहां अनुभव बोल रहा है, जहां तक मैं दिमाग लगा पा रहा हूं, वहां तक भैया रिट की भर्ती है वो कैंसिल नहीं होगी, नहीं होगी, क्योंकि इसके पीछे सरकार के द्वारा एक बड़ा खेल खेला गया है। तो ऐसे में भैया ये रद्द नहीं होगी। अगर ये रद्द भी हो जाती है और फिर दोबारा इसका आयोजन करवाया जाता है तो आपको पता है कि पिछले दो साल से तो ये मेला लग रहा है, अब आगे कितने साल लगेगा। एक तो इतना बजट है, इतना खर्चा इस रिट भर्ती के लिए हो चुका है सरकार का। अब यहाँ पे जो अभ्यर्थी दोबारा तो फीस देने वाले नहीं, उसके बाद भी भैया यहाँ पे बजट की बड़ी दिक्कत आने वाली है सरकार की, सरकार पर काफी बड़ा घाटा वो लगने वाला है। तो ऐसे में सरकार कोई रेयर केस में ही कोई अपना फैसला बदल दे वो एक अलग बात है, लेकिन भैया रिट की भर्ती है वो कतई कैंसिल नहीं होगी। आप अपना आवेदन करें और अपनी दूसरी भर्तियों की तैयारी करें, बस यही जानकारी देना चाहूंगा। जानकारी अच्छी लगी हो तो यार वीडियो को लाइक कर देना और वीडियो को शेयर कर देना। चैनल पर पहली बार आए और अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो यार चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन उसे भी दबा देना और नोटिफिकेशन उसे भी ऑन कर लेना, ताकि इसी प्रकार से नई नई वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।